हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज की न्यूज़पेपर एनालिसिस में। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ Indian Express न्यूज़पेपर का एनालिसिस। बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंट होके पढ़ना है। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको यहाँ पे न्यूज़ को होलिस्टिकली कवर करवाऊंगी, राइट। आप न्यूज़ को अपने जीएस पेपर्स में कैसे यूज़ कर सकते हैं वो लिखना मैं सिखाऊंगी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज की, आज के कोट से। A person who never made a mistake never tried anything new, यानी कि आप अपनी मिस्टेक से सीखते हैं। जिसने मिस्टेक नहीं की है ना, उसने कुछ नया सीखा नहीं है, ठीक है। मिस्टेक जो की है उस पर थोड़ा सा हंसिए कि ये मुझसे कैसे हो गया, अब सीखे कि ये मैं इसे ठीक कैसे कर सकता हूँ, राइट। यानी कि आपको मिस्टेक्स को सीरियसली नहीं लेना, पर आपने जो एफर्ट लगाया था ना उसे सीरियस लेना है और, और एफर्ट लगाना है ताकि आप नई चीज़ें सीख पाएँ। इसीलिए अपनी मिस्टेक्स को एक, एक टूल की तरह यूज़ करना है ताकि आप अप-, आ, उ-, उन मिस्टेक से आप अपने भविष्य का निर्माण कर सकें। ये कहा था एल्बर्ट आइंस्टीन ने। प्रेजेंटेड बाय महिमा मिश्रा। प्रेजेंट करते हैं आज का Indian Express analysis. First important news है, ये इंपॉर्टेंट है GS paper 3 के लिए। यहाँ दिख, वो दिख रहा होगा आपको स्टबल बर्निंग, पराली जलाना कहते हैं जिसे। ये environment minister Rai seeks meeting of states on stubble burning. यहाँ पे, अ, क्या बोला है उन्होंने वो इम्पोर्टेंट नहीं है, यहाँ पे अपना टॉपिक इम्पोर्टेंट है, that is stubble burning. Stubble पराली burning is a method of removing paddy crop. Paddy crop means जो धान की क्रॉप होती है ना, गेहूँ, गेहूँ को उगाने से पहले धान की जो, अ, क्रॉप रेसिड्यूज जो बचा खुची, जो बची खुची वो होती है, स्टेम्स होती हैं, उन्हें हटाना ज़रूरी होता है, ठीक है। इसके लिए फार्मर्स क्या करते हैं, खेत को ही जला देते हैं, पराली को जला देते हैं। वो इसे बहु-, इसे बहुत कन्वीनियंट मेथड एक मानते हैं, क्योंकि ये जो पराली होती है ना, ये सड़ने गलने में बहुत टाइम लेती है और चावल को काटने के बाद गे-, बाद और गेहूं को उगाने से पहले ज़्यादा टाइम नहीं होता, उस बीच में ज़्यादा टाइम नहीं होता, जिस वजह से ये जला दिए जाते हैं last week of September to November. अब टाइम आ रहा है पर अब वो पराली जलाने का। अब पॉल्यूशन भी होगा काफ़ी दिल्ली, एनसीआर, पंजाब, हरियाणा वगैरह के एरियाज़ में, इसीलिए ये मीटिंग रखी गई। Withdrawal of south west monsoon, जब साउथ वेस्ट मानसून अभी तक मानसून था कंट्री में, अब वो विड्रॉ कर लेगा, ठीक है। अब ये विड्रॉल का ट्रा-, वो टाइम आ रहा है, अक्टूबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर ना विड्रॉल का टाइम होता है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट से क्या करती है, जो मानसूनल विंड्स होती हैं वो वापस आ जाती हैं।
Stubble burning is a process of setting on fire the जो, uh, straw stubble होती है, पराली, left after harvesting of grains like paddy, wheat, etc. It is usually required in areas to use the combined harvesting, harvesting method which leaves crop. जो आजकल जो कंबाइन चलती है ना, कंबाइन मशीन जो चलती है, हार्वेस्टर चलती है, वो, अ, यानी कि ये इसकी हाइट है पराली की, वो यहाँ से ऐसे काटते हुए चलते हैं, यानी कि ये वाली जो पराली बच रही है ना, ये वेस्ट हो जाती है, वेस्ट हो जाती है। अब ये, अ, खेत को अगर वहाँ पे सड़े गले तो काम आती है, वरना इसे जला दिया जाता है, क्योंकि अब नई खेती का, अ, मतलब का टाइम आता है जब पैडी की हार्वेस्टिंग हो जाती है। It is common practice, October November के टाइम पे कॉमन प्रैक्टिस होती है north west Haryana, Punjab, uh, and western UP. Effects of stubble burning, यहाँ पे पॉल्यूशन है, पॉल्यूटेंट्स होते हैं पी एम ट्वेंटी फाइव वगैरह, P M two point five. Harmful gases release होती हैं like methane, carbon monoxide, volatile organic compound release होते हैं जो कार्सिनोजेनिक होते हैं, जो कैंसरस होते हैं। पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, ये सब रिलीज होता है जो बहुत ही हा-, हेल्थ के लिए बहुत हार्मफुल होता है। दीज पॉल्यूटेंट ये डिस्पर्स हो जाते हैं सराउंडिंग में और ये फिजिकल एंड केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन होता है इनका, और जो एक थिक ब्लैंकेट ऑफ स्मोक की तरह ये दिखते हैं। देखा होगा आपने दिल्ली में क्या होता है, एक स्मॉग होता है वहाँ पे, राइट, स्मॉग प्लस फॉग। अब इस टाइम ये वाला फॉग का भी सीज़न आ रहा है, ठीक है, नवंबर, दिसंबर, सितंबर, यहाँ पे क्या होता है थोड़े थोड़े फॉग भी आने शुरू हो जाते हैं क्योंकि अब सर्दियाँ आ रही हैं। अब फॉग और स्मोक मिलके बना देते हैं स्मॉग। सॉइल फर्टिलिटी डिस्ट्रॉय कर देता है वहाँ के न्यूट्रिएंट्स और सॉइल को लेस फर्टाइल बना देता है। Heat penetration, the heat generated by stubble burning penetrates into soil leading the loss of moisture. ठीक है, अब हीट, अब गर्म, वो गर्मी, जो गर्मी से, मतलब गर्मी की वजह से क्या होता है, जो सॉइल के जो मॉइस्चर है ना वो वेपर्स में ऐसे उड़ जाता है। ठीक है, तो लॉस ऑफ मॉइस्चर भी एक, एक कंसर्न है <clears throat> स्टबल बर्निंग से related. Alternatives to stubble burning, use of technology. Technology का जैसे कि turbo happy seeder machine which can uproot the stubble and can also sow seed in the area cleared. <clears throat> यानी कि अपरूट यानी कि ये जड़ों से स्टबल को ख़त्म कर देता है। The stubble can be used for mulch, यानी कि ये, अ, मल्चिंग के लिए यूज़ हो सकता है। मल्चिंग मीन्स क्या होता है, जो, जो स्टबल होती है उसे हम ढक सकते हैं, उससे ढक सकते हैं किसको? सॉइल को। सॉइल को ढक देंगे तो इसका मॉइस्चर रिटेन रहेगा। इसकी, इसके ऊपर जब स्टबल पड़ी हुई रहेगी तो इसका सॉइल का मॉइस्चर रिटेन किया जा सकता है। इसे कहते हैं मल्चिंग। ये ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग में भी ये एक कंपोनेंट है उसका, ठीक है, सॉइल के मॉइस्चर को रिटेन करने के लिए। What is other related initiative state governments of Punjab, National Capital Region states and government of Delhi, जो, अ, National Capital Territory of Delhi, इन्होंने क्या बोला है, detailed monitoring, uh, monitorable action plan इन्होंने निकाला है based on the framework by the CAQM। यानी कि डिटेल्ड मॉनिटरेबल प्लान में क्या होगा, होलिस्टिकली सारे एरियाज को टैकल करते हुए स्टबल बर्निंग की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा, जिसमें फार्मर्स होंगे, अदर स्टेक होल्डर्स होंगे like people, civil society and causes हो सकते हैं इसमें, ठीक है। इसमें एक डिटेल तरीके से मॉनिटर किया जाएगा स्टबल बर्निंग के इश्यू को। CAQM क्या है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है formed under Commission for Air Quality Management in National Capital Region and Adjoining Areas Act, Act के तहत बनी है, इसीलिए ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। ये वाला आपको अपने आंसर में नोट करना है। जब आप GS paper 3 environment में लिखेंगे ना कुछ आंसर, तो आपको ये नोट करना है कि ये वाली एक बॉडी बनाई गई थी ताकि दिल्ली एनसीआर एंड जो एडजॉइनिंग एरियाज है वहाँ पे क्या हो, स्टबल बर्निंग की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सके। वे फॉरवर्ड क्या है, as we know stubble burning destroys a helpful raw material, pollutes the air, causes respiratory diseases, ठीक है, सांस लेने वाली प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, अस्थमा वगैरह के केसेस राइज हो सकते हैं, वर्जन्स ग्रीन हाउस गैस एमिशंस और मीथेन रिलीज हो रही है तो क्या होगा, ग्रीन हाउस गैस एमिशन है वो भी। Therefore, the need of the hour is to constructive use of stubble as animal feed, यानी कि फार्मर्स को उसकी इकोनॉमिक वैल्यू बतानी होगी स्टबल की, कि आप उसे जलाइए मत, आप उसे किसी चरवाही को बेच दीजिए, ठीक है, जो, जो चारा इकट्ठा करते हैं, अ, एनिमल्स का, उनको यूटिलाइज करना है टेक्नोलॉजी को और अच्छे से, जैसे कि टर्बो हैप्पी सीडर जो अपरूट कर देता है बिल्कुल जड़ से ही स्टबल्स को, एंड बायो डिकम्पोजर्स, बायो डिकम्पोजर्स के स्टबल को डिकम्पोज कर देंगे, जल्दी से सड़ा देंगे। स्टबल को ये वाला यूज़ किया जा, मतलब जो स्टबल्स हो, जो होते हैं ना, उसे यूज़ किया जा सकता है पेपर एंड कार्डबोर्ड बनाने में, रिसाइकिल किया जा सकता है उसे।
यानी कि इसकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत है बट अवेयरनेस उतनी नहीं है। जो बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए ना वो नहीं है। It can also be used as a manure. For example, in, in, in Palla village outside Delhi, the Nandi Foundation purchased 800 of paddy residue from the farmers. यानी कि क्या हो रही है, जो एन जी ओज़ का भी इसमें पार्टिसिपेशन है, एन जी ओज़ वगैरह भी क्या करती हैं, पैडी जो रेसिड्यू है वो ख़रीदती हैं ताकि उसे मैन्योर में कन्वर्ट किया जा सके, टर्न किया जा, जा सके। Crop residue can also be used for various, various purposes, जैसे कि charcoal gasification, power generation, as industrial raw material for production of bioethanol, यानी कि क्रॉप क्रॉप रेसिड्यू का हम यूज़ कर सकते हैं बायो इथेनॉल बनाने के लिए, राइट right? इसकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत है। ये आपका पूरा का पूरा आंसर है। स्टबल बर्निंग पे आंसर आप एक्सपेक्ट करते हैं, राइट right? कर सकते हैं आप, क्योंकि ये हर साल इन मंथ्स के दौरान तो न्यूज़ में रहता ही है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, GS paper 2 and 1 women empowerment section के लिए। Lok Sabha clears women's reservation bill this time near united, यानी कि लोकसभा ने पास कर दिया है वुमेन का रिजर्वेशन, 33% रिजर्वेशन मिलेगा Lok Sabha and state legislative assemblies में। अमेंडमेंट कौन सा है ये आपको याद रखना अपने वन लाइनर करंट अफेयर के लिए, 128 अमेंडमेंट बिल, ठीक है। 454 वोट्स फेवर में थे, 2 अगेंस्ट में थे, ठीक है, तो मतलब बहुमत के साथ ये बिल पास किया गया। Wrapping up the discussion on the bill, union home minister Amit Shah क्या कहते हैं कि ये एक ट्रांसपेरेंट प्रोसेस से आइडेंटिफाई किया जाएगा कि कितनी सीट्स रिजर्व हों वुमेन के लिए, ठीक है। जैसे कि पैट्रियार्की जब क्या रहती है तो ओपेक रहता है काफ़ी प्रोसेस, राइट, बट यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी की बातें करते हैं। The empowerment of women is not a political issue, it is a matter of principle. Principle मतलब कि हाँ, वुमेन का भी पार्टिसिपेशन रहे, वुमेन भी बिल्कुल इक्वल की भागीदारी रखती हैं जन, अ, देश के डेवलपमेंट में, ये प्रिंसिपल्स होते हैं, राइट, ये बोला है उन्होंने। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि पहले सेंसस होगा, सेंसस के बाद डिलिमिटेशन होगा, उसके बाद ये वुमेन रिप्रेजेंटेशन मिलेगा, जिसमें करीब 2029 तक का समय लग जाएगा। द नारी शक्ति वंदन अधिनियम, ठीक है, वही वाला bill which provides 33% of reservation, ये पास हुआ है।
ठीक है, implementation of the reservation provision is not immediate, immediate नहीं है, इसमें टू प्रोसेस भी साथ में आएंगे, एक है डेलिमिटेशन एक्सरसाइज, एक है census. Delimitation is a process of redrawing parliamentary and state assemblies की कॉन्स्टिट्यूएंसीज। पूरे देश को, पूरे देश को अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, में बांट देना। ये वाला आप देखेंगे यहाँ पे, इसमें पूरे देश को अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट दिया गया है। ठीक है, सीट्स के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से ये काम करती है delimitation commission. Under the provisions of the bill, the 2021 census, whenever it is actually required out, will become the basis for the delimitation. ठीक है, 2021 का सेंसस हो नहीं पाया था कोरोना की वजह से। ठीक है, तो अब सेंसस कंडक्ट करवाया जाएगा, उसके बाद डेलिमिटेशन, अ, कमीशन बैठाई जाएगी, फिर कॉन्स्टिट्यूएंसीज को डिसाइड किया जाएगा। Lok Sabha constituencies have to be allotted to every state in a manner that the ratio of the number of the constituencies and the population of a state is broadly similar. यानी कि लोकसभा की जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज है ना, उसे इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है कि कंसिस्टेंसी बनी रहे। ठीक है, कंसिस्टेंसी का मतलब है मतलब, अ, सेम प्रोपोर्शन पे डिवाइड हों सीट्स पॉपुलेशन के हिसाब से। ठीक है, as population change there is to, अब जब पॉपुलेशन लास्ट से, वो जो सेंसस था कब हुआ था, 2011 में। ठीक है, और ये वाला जो डेलिमिटेशन कमीशन है ना, वो यहाँ ये वाले से मतलब सेंसस पे बेस्ड नहीं है, उससे भी पहले का है। ठीक है, अब जैसे जैसे पॉपुलेशन बदल रही है तो कॉन्स्टिट्यूएंसीज को भी डिलिमिट करना होगा, बाउंड्रीज उसकी भी रे-, अ, रीडिफाइन करनी होगी। ठीक है, इसमें पॉलिटिकल पार्टी को कोई अनफेयर एडवांटेज ना मिले, इसलिए डेलिमिटेशन कमीशन को अपॉइंट किया जाता है। आर्टिकल 82 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये क्या कहते हैं, ये क्या कहता है article, readjustment after each census mandates the readjustment in the allocation of seats to every state in Lok Sabha and division of every state into constituencies upon completion of each census. जब, जब सेंसस कंप्लीट हो जाएगा तो डिलिमिटेशन कमीशन बैठाया जाएगा और कॉन्स्टिट्यूएंसीज को रीएडजस्ट किया जाएगा। Articles 170, 81, 330, 332, which deals with the composition and reservation of seats in the Lok Sabha and the state legislative assemblies, also refer to this readjustment. ये वाले आपको कुछ मोटे-मोटे आर्टिकल्स याद रखने कि सेंसस में री-, रीएडजस्टमेंट में, डेलिमिटेशन कमीशन में, अ, डिलिमिटिंग ऑफ बाउंड्रीज में कौन-कौन से आर्टिकल्स का योगदान है। While the census has been carried out seven times, seven time हो गया since independence, 1952, 63, 73, 2002.
The last last delimitation commission exercise हुई थी 2002 में। Only involved itself with the redrawing of boundaries of constituencies, यानी कि जब सेंसस 2011 से जब पहले वाले में हुआ था, यहाँ पे इस वाले पे 2002 वाले की डीलिमिटेशन कमीशन बेस्ड थी। 1976 वाले में, इंदिरा गांधी के टाइम वाले में 2002 की जो डीलिमिटेशन कमीशन थी वो इस वाले सेंसस पे बेस्ड थी। यानी कि कितना टाइम चेंज हो गया है 1976 से 2023, पॉपुलेशन काफ़ी चेंज हुई है, राइट। इसीलिए नया सेंसस, नई डीलिमिटेशन कमीशन को बैठाया जाएगा। As per the current provisions of the constitution, next delimitation commission एक delimitation exercise should take place on the basis of the first census. ठीक है, 2026 के बाद पहला सेंसस होगा, that is 25 years after 84th amendment, तब डेलिमिट किया जाएगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है डेलिमिटेशन कमीशन। अब ये इतना कुछ एडिटोरियल में पढ़ लिया है तो एक आइडिया तो लग ही गया होगा कि डेलिमिटेशन कमीशन होता क्या है। Literally means act of process fixing the limits of boundaries of the territorial constituencies in a country, यानी कि कंट्री के कंट्री में क-, मतलब पूरी की पूरी कंट्री को कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट दिया जाता है ताकि एक यूनिटी बनी रहे, यूनिफॉर्मिटी बनी रहे, right. Delimitation commission works without any executive influence. Mandates commission order are final, यानी कि कमीशन जो कहता है वो किसी वो, वो जो उनका ऑर्डर होता है वो फाइनल होता है और कहीं पे भी क्वेश्चन नहीं किया जा, नहीं किया जा सकता है। ठीक है, when the orders of the delimitation commission are laid before the Lok Sabha state legislative assembly, they can not effect any modification in the orders. ठीक है, जब ऑर्डर्स को रखा, रखा जाएगा Lok Sabha and state legislative assemblies के सामने तो क्या होगा, ये दोनों, ये दोनों चेंज नहीं कर पाएँगे उसके ऑर्डर को, डिलिमिटेशन कमीशन के ऑर्डर को। इसका मतलब ये पता चल रहा है कि वो कितना फेयर एंड ट्रांसपेरेंट है, राइट, वो किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं है, इसीलिए डिलिमिटेशन कमीशन को ऊपर का दर्जा दिया गया है। What is the process of delimitation? ये आर्टिकल 82 कहता है कि सेंसस होगा, डिलिमिटेशन, अ, मतलब सेंसस के बाद डिलिमिटेशन होगा। आर्टिकल 170 जो मैंने आप सबको बताया था, ये सब स्टेट की बात कर रहा है इधर। फर्स्ट डिलिमिटेशन कमीशन एक्सरसाइज हुई थी 1950 टू 51 में, ठीक है, ये पहला हुआ था with the help of election commission. Delimitation commission, uh, act was enacted in 1952।
ठीक है, डेलिमिटेशन कमीशन इंपॉर्टेंट हो गया आपके प्रीलिम्स के लिए, वुमेन रिप्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट हो गया आपके मेंस के लिए। वुमेन रिप्रेजेंटेशन एक सेपरेट मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगी, ठीक है, जिसमें आपको होलिस्टिकली आपको सारे एंगल्स को कवर करके वुमेन रिप्रेजेंटेशन एक्ट पढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए ये प्रिएम्बल। एक एडिटोरियल आया था जिसमें ये बोला गया है कि, अम, कांग्रेस लीडर जो अधीर रंजन हैं, जब प्रि-, जब नई, जब नई, अ, लोकसभा में गए वो, राइट, न्यू पार्लियामेंट बनाना, तो वहाँ पे गए तो एक एक कॉपीज़ बांटी गई थी सबको प्रिएम्बल की। उसमें कांग्रेस लीडर अधीर रंजन कहते हैं कि उसमें सेकुलर वर्ड मिसिंग है, सोशलिस्ट वर्ड मिसिंग है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है अपना प्रिएम्बल। ठीक है, वो पॉलिटिकल न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है कि क्यों मिस, क्यों मिस कर दिया गया या क्या ऑपोजिशन कहती है, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है आप सबके एग्जाम्स के लिए, gs paper 2 and prelims के लिए इंपॉर्टेंट है प्रिएम्बल। ठीक है, preamble was adopted by the Constituent Assembly on twenty second, twenty second January 1947। It serves as an introduction to the Constitution. ये एक इंट्रोडक्शन है कॉन्स्टिट्यूशन का। Articulates its philosophy, basic principles and goals. यानी कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हैं ना, उन्होंने कुछ विजन रखा, कुछ, कुछ वैल्यूज़, कुछ प्रिंसिपल्स रखे थे कॉन्स्टिट्यूशन बनाते टाइम, उसको दिखाता है preamble. Preamble in 1950 read, We the people of India having solemnly resolved to constitute India into sovereign socialist, sec-, uh, socialist, sorry, soci-, uh, socialist and secular बाद में ऐड किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के एक्ट के तहत, राइट। तो इसमें <clears throat> सॉवरेन, डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिक था, ये वाला क्वेश्चन आया था 2022 के प्रीलिम्स में, ये वाला क्वेश्चन आया था, राइट, कि 1950 में अगर आप री-, रीड करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन तो आपको क्या मिलेगा, democratic, republic and sovereign, not socialist and secular. उसमें ऑप्शन था सोशलिस्ट और सेकुलर, वो वाला आंसर रॉन्ग था। सोशलिस्ट और, सोशलिस्ट और सेकुलर ना ये ऐड किए गए हैं 1976 में, इमरजेंसी जब लगाई गई थी इंदिरा गांधी के टाइम, वो, आ, वो टाइम पे। Indira sought to cement her approval among the masses with slogan such as गरीबी हटाओ, वर्ड सोशलिस्ट को ऐड किया गया था। और जो, जो सेकुलर के जो प्रिंसिपल्स हैं ना वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में पहले से थे, बट फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के तहत इसे बट बस, अ, ऐड कर दिया गया था इन नंबर्स को, इन वर्ड्स को, that is socialist and secular. हमारा सेकुलरिज्म क्या कहता है? Secularism in the constitution means the state protects all religions equally, maintains neutrality and impartiality towards religion, सारे रिलीजन को की तरफ क्या होंगे, हम न्यूट्रल रहेंगे, इम्पार्शियल रहेंगे। ये आपको वर्ड्स, ये वाले वर्ड्स जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं GS paper 4 के लिए भी, ठीक है। स्टेट का, हमारा, हमारे देश का कोई रिलीजन नहीं होगा, ये ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में सेकुलरिज्म, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा कहता है। कुछ फैक्ट देख लेते हैं प्रीलिम्स से रिलेटेड प्रीएम्बल के लिए। It was enacted after the enactment of entire constitution. जब पूरा कॉन्स्टिट्यूशन को लागू कर दिया गया था उसके बाद प्रीएम्बल को रखा गया कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, उसके बाद प्रीएम्बल को लागू करवाया गया ये देखने के लिए कि हम, कि हमने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है ये, ये प्रीएम्बल के प्रिंसिपल्स पे खरा उतर रहा है कि नहीं, right. Term secular was added to the preamble Indian Constitution Act 42nd Amendment के द्वारा ये एक्ट किया गया था। Preamble secure all, all citizen of India liberty of belief, faith, faith and worship, idea of justice, ये लिया गया है रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से। आइडिया ऑफ जस्टिस कहाँ से लिया गया है? Social, economic and political justice लिया गया है रशियन कॉन्स्टिट्यूशन सोवियत यूनियन से। Republican ideals of liberty, equality and fraternity, वही अपना French constitution. Preamble in itself has been first introduced in the American Constitution, यानी कि पूरे वर्ल्ड में सबसे पहले प्रिएम्बल कहाँ पे आया था? अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में आया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है science awards to be called Rashtriya Vigyan Puraskar. ये वाला प्रीलिम्स के लिए एंड GS paper 3 में जब आप साइंटिस्ट के एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज करने की बात करते हैं तो आप ये इन बिल्कुल अब जो बिल्कुल पद्म अवार्ड्स की तरह ना अब साइंस के भी अवार्ड्स होंगे, साइंस विज्ञान रत्न के नाम से भी अवार्ड्स दिए जाएंगे, ठीक है। It has instituted 4 category of rewards collectively, जिसे बोला जाएगा राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार। ये वाला आपके वन लाइनर current अफेयर के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें जो बिल्कुल हाईएस्ट रिकॉग्निशन होता है in the field of science, technology and innovation in India, ठीक है। भटनागर अवार्ड्स को क्या बोलेंगे? विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड। विज्ञान श्री जैसे पद्मश्री दिया, दिया जाता है वैसे विज्ञान श्री विज्ञान रत्न दिया जाएगा। विज्ञान रत्न क्या मैक्सिमम ऑफ 3% को दिया जाएगा, ठीक है, हर साल। ये अवार्ड्स स्टार्ट होंगे 2024 से। भटनागर अवार्ड्स कौन देंगे? Council of scientific and industrial research. और सारे जो राष्ट्रीय आ, नहीं, भटनागर अवार्ड्स ना ये दिए जाते थे Council of Scientific and Industrial Research के द्वारा, बट अब जितने भी राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार हैं, ठीक है, वो दिए जाएंगे department of science and technology.
ठीक है, कुछ न्यू भटनागर अवार्ड्स हो गए अदर कैटेगरीज को जिसमें इंक्लूड किया गया physics, chemistry, biological sciences, mathematics, computer science, earth science, medicine, engineering, engineering science, agriculture science, environmental technology, innovation, atomic, space and technology among others. ठीक है, ये इन सारे अवार्ड्स को भटनागर अवार्ड में इंक्लूड किया गया। ये वाला डाटा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए GS paper 3 अनएम्प्लॉयमेंट के लिए। Over 42% of Indian graduates under 25 unemployed है। इवन एज द ओवरऑल जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो रिड्यूस हुआ है, 8.7% से अब 6.6% हुआ है, पर क्या है कि 42% ऑफ इंडियन ग्रेजुएट्स ना वो अभी भी अनएम्प्लॉयड है अंडर 25, 25 की जो एज के नीचे है ना वो अभी भी अनएम्प्लॉयड है। कौन सी रिपोर्ट में बोला गया है? State of working India 2023 report by Azim Premji university. ये वाली इंपॉर्टेंट है, आप लिख, लिख भी सकते हैं और आप ये भी कह सकते हैं ना recent survey it is found. ठीक है, ऐसे, अ, मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं आंसर, और आपको ये भी लिखना है तो ये भी लिख सकते हैं। कोविड के पहले 50% ऑफ वुमेन सेल्फ एम्प्लॉयड थी, बट अब 60% हो गई हैं। ठीक, अ, ठीक है, ये आपको एक पॉजिटिव चीज़ दिखानी है। बाकी इसमें छोटा सा डाटा ये आप सबके लिए इम्पॉर्टेंट था। Also, there he, there has been upward trend in intergenerational mobility, but the trend has been weaker. जो शेड्यूल कास्ट एंड जो शेड्यूल ट्राइब्स होते हैं ना, उनके लिए इंटरजनरेशनल मोबिलिटी, इंटरजनरेशनल मोबिलिटी आपके सोशियोलॉजी के लिए एंड GS paper 1 के लिए इम्पॉर्टेंट है। इंटरजनरेशनल मोबिलिटी क्या होती है? जैसे कि फादर कुछ और काम करते थे जो उतनी, उतना मच सैलरी नहीं था, उतना अर्निंग नहीं था, राइट। अब सन क्या है, सन या डॉटर पढ़ लिख के वो क्या हो गए, पढ़ लिख के या सेल्फ एम्प्लॉयड होके बिजनेस वगैरह करके ये लोग रिच बन गए। ठीक है, इसमें क्या होती है, ये होती है upward mobility. Upward mobility means इनका स्टेटस बढ़ा है, राइट। फादर के टाइम पे गरीबी थी, पर अब सन एंड डॉटर के टाइम पे क्या है, ये लोग रिच हो गए। इसे कहते हैं इंटरजनरेशनल मोबिलिटी। ये वाला वर्ड आपको ऐड करना है अपने GS paper 1 के लिए एंड सोशियोलॉजी के लिए, राइट। ये ऐसे पढ़ते हैं न्यूज़, ऐसे करते हैं एनालिसिस न्यूज़ का। आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही, मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड पीडीएफ होंगे जो ये वाली वैल्यू एडिशन की मैं वो दे दूंगी telegram channel पे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। Thanks for watching, thank you so much.